Assalamu alaikum and welcome मैं हूँ शागुफता और आप देख रहे हैं My Kitchen My Dish आप सब वीवर्स का बहुत बड़ा बला स्वागत है मेरे किचन में और आज की मेरी रेसिपी है Crispy Fried Fish बहुती टेस्टी और बहुती क्रिस्पी तो इसके लिए मैंने ली है सुर्मई मचली सबा किलो की सुर्मई मचली मैंने ली और उसके बीच के पीसिस को मैंने लिया है फ्राइ करने के लिए बाकि उसके सर के साइड का और दूम के साइड के पीसिस को मैंने रख दिया है तूसरी डिश बनाने के लिए means फिश करी बनाने के लिए तो ये fish आप देखे, ये देखे, सारे pieces जो है, बिलकुल आधे इंच के slices कटे हुए हैं, और ये पेट का piece नहीं है, ये पूरा एकदम solid वाला piece है, जिसमें कोई hole नहीं होता है, तो इन pieces से जब इस fish fry को बनाते हैं, तो बिलकुल KFC के chicken के जैसी इसकी texture और वगरा होता है, और ये बहुत tasty लगती है खाने में, इसे starter के शकल में भी खाया जा सकता है, snacks की शकल में खाया जा सकता है, इसे टिफिन में pack करके ले जाया जा सकता है, office, तो मैंने शुरू करते है recipe, मैंने ले लिया एक mixing bowl और इसमें डाल दिया है, मैंने दो चमच लहसो नद्रक का paste, इसमें दो marination से marinate करने वाली हो, एक चाय का चमच मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली है और थोड़ा सा नमक डाला है, और इसमें नीचोडूंगी मैं एक नीबू का रस, तो ये नीबू के रस में ही मैं इसमें कोई पानी वगएर नहीं मिलाने वाली हो, और ये सारी चीज़ों को mix कर दिया, ये चार चीज़ा है, लहसुन अधरक का, पेस्ट है, नमक है, लाल मिर्च है और नीबू है, अब मचली के सारे पीसे को मैं इससे marinate करके 10 मिनट के लिए रख दोंगी, ऐसे मसाले को लगाऊंगी कि सारे पीसे पे बराबर से लग जाए, बिलकुल ताजी सुर करते भी नहीं होते हैं, जादा बीच का एक काटा होता है, इससे धरक देंगे 10 मिनट के लिए, अब जब दिये 10 मिनट तक marinate हो रहे हैं, इतनी देर में मैं इसका दूसरा marination तयार कर लेती है, तो मैंने ले लिया एक दूसरा mixing bowl और इसके अंदर ये आधा नीबू निचोड कश्मीरी मिर्च एक चाई का चमच और चिली फेक्स एक चाय का चमच और कुटी हुए एक चाय का चमच जीरा एक चाय के चमश धनिया पाउडर थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक ये याद रखते हुए कि पहले मैरिनेशन में भी हमने नमक डाला है और इसके अंदर मैंने डाल दिया है थोड़ी सी बारी कटी हुई हरी धनिया और सारी चीजों को मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से थोड़ा सा एक चाय के चमश जितना पानी मैंने डाला है कि मतलब पेस्ट जो है अच्छा पेस्ट बन जाए और लगाने में एजी हो बिल्कुल सुख सुखा ना रहे तो दस मिनिट कंप्लीट हो गए और अभी इस मेरिनेशन के मसाले को भी मैं सारे पीसिस के उपर अच्छी तरीके से लगा दूँगी मसाला सारे पीसिस के उपर बराबस से अच्छी तरीके से लगाए हाथों की मदद से लगाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आज मैं देखिए जादा नहीं बोल रहे हूँ है सब लोग बोलते हैं कि मैं जादा बोल रहे हूँ देखिए मसाला सारे पीसिस के उपर लगा दिया और उसे साइड में रख दिया अब मैं इसके लिए बनाऊंगी एक पाउडर कोटिंग तो एक कप रवा मैंने मिक्सिंग बोल में डाला और दो टेबल स्पून मैंने कौन फ्लोर डाला है इसके अंदर मैंने डाला है एक चाय का चमच कुटी हुई लाल मिर्च तीन बार लाल मिर्च डाली है जीरा आमचूर पाउडर नमक थोड़ा सा हल्दी थोड़ी सी ये सारी चीज़ा याद रखते हुए कि नमक पहले भी डाला था तो थोड़ा थोड़ा करके नमक डालें बहुत ही कंट्रोल में अब इस पूरे पाउडर मसालों को उस रवे के साथ में अच्छी तरीके से मिला देंगे तो ये पाउडर कोटिंग आ गई तो जिस तरह आपको याद होगा के एफसी के चिकन में पाउडर कोटिंग करके जब उसे फ्राइ करते हैं तो बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत जूसी और बहुत तेस्टी होता है बिल्कुल वैसे ही मिर्च को मैंने तीन बार डाला है जब लेकिन मिर्च को रवे के साथ मिक्स कर देते हैं तो उसका तीखापन कम हो जाता है अब इस पाउडर कोटिंग से मैं सारे पीसे को एक एक करके कोट करके साइड में रख दूँगी इस तरीके से कोट करेंगे मैं दोनों हाथों का इस्तेमाल अलग-अलग ढंग से करती हूँ तो उससे क्या मेंस नहीं होता है मेरे हाथ ज़्यादा गंदे नहीं होता है गंदे मिस सारी चीजों से मेंस नहीं होता है अब यह देखिए इसे साइड में एक प्लेक में मैंने रख दिया अब सारे पीसे को मैं इस पाउडर कोटिंग से इसी तरीके से कोट करके रख दूँगी और 10 मिनट के लिए उसे फ्रिजर में रख दूँगी means 10 मिनट मैंने पहला मेरेनेशन फिर 10 मिनट के लिए दूसरा मेरेनेशन उसके बाद फिर से ये पाउडर कोटिंग करके 10 मिनट लेकिन ये सारी चीजे आप फटा-फट एक साथ भी कर सकते हैं ऐसा ज़रूरी अगर आपको टाइम नहीं है तो आप फटा-फट एक मैरिनेशन कीजिए फिर दूसरा मैरिनेशन बनाएए दूसरा मैरिनेशन कीजिए आप ये देख अब ये 10 मिनट कंप्लीट होगा और मैंने इसे फ्रीजर में से निकाला है ये देखिए फ्रीजर का वेपर आपको दिखाई देगा प्लेट के उपर अब मैं इसे पकाऊंगी पैन को मैंने गैस के उपर रख दिया है और पैन जैसे ही गरम हो जाएगा इसके अंदर मैं डालूंगी एक से डेड़ कप सरसो का तेल या राई का तेल या इंगलिश में उसे मस्टर्ड ओयल कहते हैं ये ओयल का ब्रेंड मैंने आपको दिखाया ये रिफाइन मस्टर्ड मिन्स रिफाइन सरसो का तेल है ऐसे एकदम जादा गरम होना चाहिए तब तक चुन-चुन भी होने लगे और उसके बाद भी आपको उसे गरम करना है जब उसके अंदर से धुआ उटने लगे धुआ उटने लगेगा तो जो हल्की फुल्की उसके अंदर राई की महक होती है वो भी उठ जाएगी मचली को राई के तेल में पकाना या सरसों के तेल में पकाना सबसे अच्छा होता है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है उसी तेल में अब ये देखे इसमें से धुआ उठ रहा है अब ये पकाने के लिए तैयार है तो अब मैं गैस को क परूंगी slow क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गरम है और अब उसके अंदर एक एक pieces को बिल्कुल आराम से एक एक piece को डाल दूंगी आप यह देखिए freezer में रखने से 10 minute coating उसके उपर अच्छी तरीके से चिपक गई है तो मैं at a time इतने ही piece डालूंगी जो आसानी से उसके अंदर move हो सके तो मैं डालूंगी इसके अंदर 4 piece चार piece आराम से move होते हैं और उसे तब तक मैं हेलाऊंगी जब तक कि उसकी coating अच्छी तरीके से उसे पकड नहीं ले मैं उपर से तेल डाल रही हूँ गरम तेल है उपर से डालने से उपर से भी वह थोड़ी थोड़ी पक जाती है इसे दो मिनट एक साइड से पकाऊंगी मीडियम आज के उपर क्योंकि वह coating जले नहीं और फिश अंदर से पक भी जाए इस फिश को पकने में जादा टाइम नहीं लगता है देखिए मुझे मैंने पलट दिया है अब दूसी साइड से भी मैं इसके उपर ओईल गरम डाल रही हूँ तो इस फिश को पकने में चार मिनट से जादा नहीं लगते हैं क्यूंकि वह आधे इंच की पतली पतली स्लाइस हैं हम फिश को कभी भी ओवर कुक नहीं करना चाहिए यह देखिए मैंने इसे फी पलट दिया अलट पलट करके मिन्स एक साइड पूरी पक जाए फिर पलट के दूसरी साइड से पका ले बस इतना काफी है बाहर की कोटिंग एकदम क्रिस्पी होती है चार मिनिट पकाने के बाद अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आने के बाद इसे निकाल ले ब्राउन नहीं गोल्डन कलर आने के बाद इसे सब को पीसेज को निकाल ले और बाकी के पीसेज भी इसी तरीके से फ्राई कर ले उपर उपर से तेल डालते रहते हैं तो वो क्रिस पी और अंदर से जूसी और बहुत तेस्टी होती है जिस तरीके से के एफसी का ड्रम स्टिक होते है यह देखिए कितनी अच्छी कितनी खुबसूरती से फ्राई हो गई है और दिखने में कितनी अच्छी लग रही है और इस मचली को ढख के ना पकाएं अगर मुटे मुटे पीसेज हो तो थोड़ी देर के लिए ढखें अब इक एक पीसेज को मैं निकाल लूँगी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके है तीशू पेपर के ऊपर मैंने निकाला है तो एक्स्ट्रा ओयल जो है तीशू सोक लेंगे टिशूज एक दम क्रिस्पी खटखट की आवाज आ रही है इसमें से बाकी के पीसेज को भी मैं ऐसे ही डाल कर फ्राई कर लूँगी इन्हें भी वैसे ही फ्राई करूँगी और यह बहुत अच्छे फ्राई होता है इनके कोटिंग बिलकुल उतरती नहीं है ज देख रहा है होने के लिए थोड़ा से धका है मैंने जल्दी से पकने के लिए पलेट दिया इन्हें सुर्मे मचली खाने में बहुत अच्छी लगती है क्योंकि उसमें काटे नहीं होते हैं बच्छों को भी खिलाना बहुत एजी होता है आप अगर अपने हिसाब से मिर्च को है एड़िस्ट कर सकते हैं मैंने बहुत अच्छी चटपटी फ्राइ फिश बनाई है तो वीडियो मेरा पसंद आया है तो इसे लाइक करें अपने कॉंटेक्स में अपने दोस्तों के साथ शेर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले टेक अबरी गुट कर अफ यरसल फंद यर फैमली बाई